आईफोन 17 का उतपादन भारत में शुरू होगा, एपल पिछले कुछ वर्षों में अपनी आपूर्ती श्रिंखला में विविधता ला रहा है, और भारत एपल उतपादों के उतपादन के लिए पसंदीदा स्थलों में से एक है, इस साल की शुरुआत में आई रिपोर्टों से पता चलता है कि क्यूपर्टिनो 2025 तक अपने आईफोन उतपादन का 25% भारत में स्थानांतरित करने की योजना बना रहा है, और नवीन्तम मिंग्ची कू रिपोर्ट से पता चलता है, कूओ का सुझाव है कि बेसलाइन आईफोन 17 को 2024 की दूसरी चमाही में विशेश रूप से भारत में विकसित और उतपादित किया जाएगा, और रिलीज की तारीक एक साल बाद 2025 में होने की उम्मीद है, और लेक्न ये बात ये है कि यह पहली बार होगा जब कोई आईफोन चीन के बाहर अपना उतपादन विकास शुरू करेगा, को का सुझाव है कि एपल ने जोखिम को कम करने के साधन के रूप में विकास की कम कठिनाई के कारण, प्रो मॉडल के बजाए बेसलाइन आईफोन 17 को चुना, आईफोन 17 सीरीज के 2025 के पतन में लाँच होने की उम्मीद है, एपल ने 2017 में भारत में आईफोन को असेंबल करना शुरू किया, और टाटा इलेक्ट्रानिक्स ने हाल ही में 125 मिलियन डॉलर के सौधे में भारत में विस्टरन की असेंबली इकायों की 100% हिस्सेदारी खरीदी,